हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे A OR AN का यूज। A OR AN का यूज कहाँ करते हैं, यह नर्सरी और केजी के क्लासों में पढ़ाया जाता है। तो हम शुरू करते हैं A OR AN का यूज। तो जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अल्फ़ाबेट 26 होते हैं, 5 वॉवेल और कॉन्सोनेंट्स 21 होते हैं। ए ई आई ओ यू जो कि वॉवेल हैं और बी सी डी एफ ये सब कॉन्सोनेंट्स हैं। अगर सरल शब्दों में कहें तो ए बी सी डी में यानी कि अल्फ़ाबेट में ए ई आई ओ यू को छोड़कर जो भी लेटर्स आते हैं उन्हें हम कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। अब हम सीखेंगे कि A OR AN का यूज कहाँ पर होता है। तो जो वॉवेल साउंड्स होते हैं ए ई आई ओ यू, इसमें हम एन का यूज करते हैं और जो कॉन्सोनेंट्स साउंड होते हैं उसमें हम ए का यूज करते हैं। वॉवेल साउंड कहने का मतलब जैसे एप्पल, एग, इंकपोट, ऑरेंज, जो भी वर्ड्स वॉवेल से शुरू होते हैं उनमें हम एन का यूज करेंगे। और जो भी वर्ड्स जैसे ball, cat, dog, fish कॉन्सोन कॉन्सोनेंट से शुरू होते हैं उनमें हम ए का यूज करेंगे। जैसे एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे हमने लिखा एप्पल। एप्पल का फर्स्ट लेटर देखेंगे कि क्या है। फर्स्ट लेटर ए है, तो ए का यूज, सॉरी एप्पल में ए का यूज करेंगे या एन का यूज करेंगे। इसके लिए हम इसका फर्स्ट लेटर देखेंगे कि ये वॉवेल है या कॉन्सोनेंट है। तो हम यहाँ देखते हैं कि ए क्या है, एक वॉवेल है, तो इसलिए हम यहाँ पे ए का यूज करेंगे। अब हम दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे ball, B A double L ball. तो हमें सिर्फ फर्स्ट लेटर देखना है। तो फर्स्ट लेटर क्या है, बी। बी क्या है, वॉवेल है या कॉन्सोनेंट, पहले ये चेक करेंगे। तो बी एक कॉन्सोनेंट है, तो हम यहाँ ए का यूज करेंगे। ठीक है, सॉरी यहाँ एन का यूज होगा। अब अगला एग्जाम्पल है cat, C A T cat. First letter C है, सी क्या है, सी एक कॉन्सोनेंट है, तो हम यहाँ पे ए का यूज करेंगे। तो कहने का मतलब है जहाँ वॉवेल, फर्स्ट लेटर वॉवेल होगा वहाँ हम एन का यूज करेंगे और जहाँ फर्स्ट लेटर कॉन्सोनेंट होगा वहाँ हम ए का यूज करेंगे। जैसे अगला एग्जाम्पल हम लेते हैं ऑरेंज। ऑरेंज का फर्स्ट लेटर ओ है, तो ओ क्या है, ओ एक वॉवेल है, तो इसमें हम एन का यूज करेंगे। अब अगला एग्जाम्पल देखते हैं रोज। रोज का फर्स्ट लेटर आर है, आर क्या है, आर एक कॉन्सोनेंट है।
आर एक कॉन्सोनेंट है तो इसमें हम ए का यूज करेंगे। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि जिस भी वर्ड्स का पहला लेटर अगर वॉवेल साउंड होता है तो हम एन का यूज करते हैं, अगर कॉन्सोनेंट साउंड होता है तो हम ए का यूज करते हैं। इसी तरह हम बहुत सारे एग्जाम्पल्स देख सकते हैं और हम जितना एग्जाम्पल्स देखेंगे उतना हमारी क्लियरिटी और बढ़ेगी। जैसे हम।